नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा. इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की इतोफोड अभाड टैबलेट का उपच्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, Itoford MR Tablet को कैसे लेना चाहिए और Itoford MR Tablet की वज़े से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि Itoford MR Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Itoford MR एक brand name है Itoford MR Tablet के अंदर दो दवाओं का combination होता है Itoford MR Tablet के अंदर salt composition इतोरिकोकसिप 60 mg और थियोकोलचिकोसाइड 4 mg होता है Itoford MR Tablet का उप्योग मासपेशियों के दर्द के इलाज में किया जाता है जैसे कमर में दर्द होने पर, गर्दन में दर्द होने पर, हाथों व पैरों की मासपेशियों में दर्द होने पर Itoford MR Tablet का उप्योग किया जाता है Itoford MR Tablet शरीर की मासपेशियों की एंधन, मासपेशियों की जक्णन और मासपेशियों के दर्द से राहत दिलाती है इसके अलावा रूमेटोड, अर्थराइटिस और औस्टियो आर्थराइटिस होने पर भी जोडों में दर्द और सूजन को कम करने के लिए भी इतोफोर्ड एमार टैबलेट का उप्योग किया जाता है साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में इतोफोर्ड एमार टैबलेट की वज़े से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में इटोफोड MR टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे बधजमी होना, पेट में दर्ध होना, पेट में जलन होना, कब्स होना, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, तवचा पर खुजली होना, तवचा पर रैशेस होना, भूप कम होना, दस्त होना, नीन अधिक आना, सिर्छ चक्राना और लिवर इंजाइन बढ़ सकते है ज्यादा लंबे समय तक या ज्यादा डोज में इतोफोड अमhar टैबलेट को लेने से किड्नी वर लिवर डैमेज हो सकती है और शरील में खून की कमी हो सकती है इसके अलावा लंबे समय तक यानी लगातार कई महीनों या कई सालों तक इतोफोड MR टैबलेट का सेवन करने की वज़े से पेट में ब्लीडिंग होने का, दिल का दौरा पढ़ने का और लखवा लगने का भी जोखिम अधिक हो जाता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की इतोफोड MR टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है इतोफोड MR टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रेक्मेंडेड होता है आम तौर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर इतोफोड MR टैबलेट को दिन में एक बार ही लेने की सलाह देते हैं कुछ व्यक्तियों को डॉक्तर केवल दर्ध होने पर ही इतोफोड एमार टैबलेट को लेने की सला देते हैं। इतोफोड एमार टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इस से अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको इतोफोर्ड MR टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि इतोफोर्ड MR टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। 16 साल से कम उम्र के बच्चों को इतोफोर्ड MR टैबलेट को देना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इतोफोर्ड MR टैबलेट को लगातार साथ दिन से अधिक लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए डॉक्तर की सला के बिना अपनी मर्जी से इतोफोर्ड MR टैबलेट को लगातार लंबे समय तक नहीं लेना चाहिए। पेट में अलसर होने पर, पेट या आंतों में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, किड्नी, लिवर या दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर इतोफोर्ड MR टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सला के बिना इतोफोर्ड MR टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। बच्चे को नुकसान पहुचा सकती है। और स्तनपान करा रही महिलाओं में इतोफोर्ड MR टैबलेट मा के दूद के जरीए बच्चे तक पहुँच सकती है। और दूद पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्स पैदा कर सकती है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को इतोफोर्ड MR टैबलेट को डॉक्तर की सला के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका इतोफोर्ड MR टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। झाल